अगर मैं आपको कहूँ कि 800 करोड रुबे की मेरे पीछे ये लगी पेंटिंग एक mental asylum में रहने वाले patient ने बनाई है तो क्या आप विश्वास करेंगे ये मशूर कलाकार 19-वी सदी के एक Dutch painter थे जिनका पूरा जीवन गरीबी में गुजरा बंदे ने 10 साल से कम समय में 900 पेंटिंग बना ड़ा ली थी मगर पूरी जिन्दगी में कितनी बेच पाया सिरफ एक बिचारे भाई को पूरी जिन्दगी में कई नौकुनियों में नकामियों का सामना हुआ फिर चाहे वो art dealer की हो एक teacher की हो bookseller की हो या फिर missionary worker की तीन लेडिस को इसने propose किया तीन उने reject कर दिया जीवन भर जो है इसको मानसिक बिमारियों का सामना रहा एक दफा अपने दोस से लड़ाई के दोरान इन्होंने अपना कान तक काट लिया 37 साल के उमर में हार के उने खुद को गोली मार ली और दो दिन बाद इनकी मृत की एक सधी बाद इनका नाम आज दुनिया के जाने माने पेंटर्स में शामिल किया जाता है और इनकी almost हर एक पेंटिंग करोडों करोड में बिक्ती है यह है एक post-impressionist artist और इनका नाम है Vincent Van Gogh